हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं class -7 का ग्रामर लाई हूँ Vishesh hindi vyakaran tatha rachna से। आप लोगों को आज मैं ये पढ़ाऊँगी चैप्टर वर्ण और वर्णमाला, chapter -2। ओके, वर्ण और वर्णमाला तो आप लोग पहले भी पढ़े होंगे। वर्ण किसे कहते हैं? वर्ण किसी भाषा के छोटे से छोटे, वर्ण किसी भाषा के छोटे से छोटे ध्वनि चिन्ह को कहते हैं। और वर्णमाला किसे कहते हैं? अच्छा, इसमें और जिसके टुकड़े नहीं हो सकते, वर्ण हम उसे कहते हैं किसी भाषा के छोटे से छोटे ध्वनि चिन्ह को हम वर्ण कहते हैं, और जिसके टुकड़े नहीं कह सकते उसे हम वर्ण कहते हैं। वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णों के समूह को हम वर्णमाला कहते हैं। वर्णों के समूह को हम क्या कहते हैं? वर्णमाला। यहाँ पर देखिए हिंदी वर्णमाला है, कितने सारे हैं ये ईश्वर वर्णमाला कितने प्रकार के होते हैं ये तो आप लोगों को पहले से पढ़ाया गया है कि दो प्रकार के होते हैं, एक स्वर एक व्यंजन। तो यहाँ पर स, स्वर, स्वर वाले जो वर्ण हैं क्या कितने हैं? अ से लेकर अ तक है। अ, आ, छोटी, बड़ी, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, ऐ, उ, औ, अंग, अ। फिर व्यंजन भी है, क से लेकर क्या तक, कहाँ तक है? श्र तक। क से लेकर श्र तक है। यहाँ पर देखिए हलंत का प्रयोग किया गया है सभी व्यंजन के नीचे। अब ये न्यू आया है। ओके, अब यहाँ पर हम लोग क्या पढ़ेंगे? हिंदी वर्णमाला के, ये तो मैंने बोल दिया पहले ही, स्वर और व्यंजन। स्वर किसे कहते हैं? जिन ध्वनियों को बोलते समय हमारी सांस बिना किसी रुकावट के बाहर निकलती है उन्हें हम स्वर कहते हैं। स्वर किसे कहते हैं? जिन ध्वनियों को बोलते समय हमारी सांस बिना रुकावट के क्या करती है, बाहर निकल जाती है, उसे हम स्वर कहते हैं। स्वर इसमें देवनागरी लिपि में मूल रूप से ग्यारह होते हैं। देवनागरी लिपि में स्वर कितने होते हैं? मूल रूप से ग्यारह होते हैं, अ से लेकर अ तक। अ, आ, छोटी, बड़ी, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ओके, अब इसमें देखिए स्वर के कितने भेद होते हैं। स्वर के यहाँ पर तीन भेद दिए गए हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं? जिन स्वरों के बोलने में ज़्यादा समय लगता है उसे हम ह्रस्व स्वर कहते हैं। ह्रस्व स्वर में कौन कौन स्वर आएंगे? अ, छोटी, छोटा उ, री। दीर्घ स्वर में जिन स्वरों के उच्चारण में ज़्यादा समय लगता है उसे हम दीर्घ स्वर कहते हैं, जैसे कि आ, बड़ी, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ। ओके, प्लुत स्वर में जो क्या आता है, इसमें दीर्घ स्वर से भी मतलब, आपका ह्रस्व और दीर्घ ये दोनों से मिलाकर तिगुना समय लगे, हाँ, जिस स्वर के बोलने में तिगुना समय लगता है, हाँ, उसे हम कहते हैं प्लुत स्वर। इसमें कौन से देखिए ओम, ये जो चिन्ह जो बीच में है, ए, हिंदी का तीन है जो ए वाला स्वर आएगा तो उसमें तिगुना समय लगता है। तो ये आएंगे प्लुत स्वर में। स्वरों की यहाँ पर मात्राएं देखिए, स्वरों की कौन कौन सी मात्रा है, जिसमें अ में कोई मात्रा नहीं होता है। देखिए यहाँ से कट किया गया है, अ, फिर आ दिया है, आ में इस तरह का आ खड़ी पाई रहती है, छोटी ई में इस तरह का रहता है, फिर छोटा ऊ में ये वाला रहेगा साइन। ये देखिए सारा साइन दिया हुआ है, री का इस तरह साइन है, ए का इस तरह साइन है, ओ का इस तरह है, इसी तरह साइन है यहाँ पर। ओके, किताब में इसको देख लीजिएगा अच्छी तरह से। अयोगवाह किसे कहते हैं? अयोगवाह, अयोगवाह में यहाँ पर तीन आएंगे, नहीं यहाँ पर अयोगवाह में दो आएंगे स्वर, स्वर में एक क्या होता है, केवल बिंदी रहेगा, जिसमें कि कैसा इसका उच्चारण होता है, आ, इसे यहाँ पर नहीं दिया गया है, ए, यहाँ पर देखिए बिंदी दिया गया है, एक सिंगल बिंदी है और दो दूसरा में है डबल बिंदी होता है। तो अयोगवाह ऐसे स्वर किसको क्या कहते हैं, इसका नाम क्या है, अयोगवाह में आएगा। अनुस्वार, अब यहाँ पर अनुस्वार और अनुनासिक के बारे में देखिए, अनुस्वार में केवल बिंदी रहेगा। हम्म, तो ये अयोगवाह में ये सारे हम लोग पढ़ेंगे। अयोगवाह में ये जो बिंदी का जो प्रयोग है, सिंगल बिंदी का प्रयोग उसमें अनुस्वार में होता है, और चांद चंद्राकार जो रहेगा, चंद्राकार वो अनुनासिक में रहेगा। अनुस्वार में क्या होता है, कंगन, सुंदर, चंपा, और अनुनासिक में क्या होता है, चंद्रबिंदी, और चंद्रबिंदी होता है, और इस तरह करके इस तरह करके बिंदी भी होती है। ये इसको क्या कहते हैं, अनुनासिक। अनुस्वार में क्या होता है, अनुस्वार में नाक के द्वारा बोला जाता है, और अनुनासिक में क्या होता है, इसमें नाक और मुंह दोनों का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर चंद्राकार का भी प्रयोग होता है, और इस तरह सिंगल बिंदी का प्रयोग, जैसे मैं है, मैं है, सींच है, सौंठ है, इसमें मुंह और नाक दोनों का प्रयोग होता है। ओके, व्यंजन, व्यंजन किसे कहते हैं, जो ध्वनियाँ मुख के किसी भाग से टकराकर बाहर आती है, जो ध्वनियाँ मुख के किसी भाग से टकराकर बाहर आती है उसे हम व्यंजन कहते हैं। तो यहाँ पर व्यंजन में क्या क्या आएगा, अ, आ, यहाँ पर क्या है, इनका उच्चारण स्वर की सहायता से ही होता है। उदाहरण के लिए क का अलग से उच्चारण नहीं हो सकता, इसका उच्चारण करने के लिए इसके साथ अ, आ, छोटी आदि कोई स्वर बोलना आवश्यक है, तभी हम क, का, की आदि बोल सकते हैं। कहने का मतलब व्यंजन जो है बिना स्वर के नहीं बोला जा सकता है, व्यंजन हम स्वर के साथ ही बोल सकते हैं। व्यंजन के बोलने में हमें स्वर का प्रयोग करना ही होगा, तभी हम क, का, की, की ये सब पर कु, कु, इसमें कि अ, आ, छोटी का प्रयोग होता है। ओके, स्पर्श व्यंजन मतलब क्या है, जब हम व्यंजन को बोलते हैं तो हमारे कंठों से निकलती हुई वायु मुंह के किसी भाग को छूते हुए बाहर आती है। मतलब कंठ से हम बोलते हुए कंठ जो है गला के जो जो बीच वाला भाग रहता है उसको कंठ कहते हैं। उससे जो, उससे निकलती हुई जो हम भाषा बोलते हैं तो मुंह के किसी भाग को छूते हुए स्पर्श करते हुए, स्पर्श का नाम क्या है? स्पर्श व्यंजन। जो छूती हुई जो शब्द जो व्यंजन बोले जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं? स्पर्श व्यंजन। ओके, तो स्पर्श व्यंजन में यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे तो कितने प्रकार के हम लोग पढ़ेंगे? छः प्रकार के इसमें आ जाएगा, जो कि स्पर्श हमारे कंठ से निकलती हुई जो व्यंजन है वह मुंह से छूती ही बाहर निकलती है। इसमें क्या हुआ? क च ट त प, क च ट त प में क वर्ग में जितने व्यंजन आएंगे क ख ग घ च छ ये सब है, जितने भी आप लोग बुक में देख लीजिएगा। और जो कि ये कहाँ कहाँ से निकलता है, ये जो व्यंजन क जितने भी वर्ग में है वो कंठ से निकलते हैं, च जितने वर्ग में है तालु से निकलते हैं, ट में जितने हैं मूर्धा से मतलब मुंह, तालु, कंठ मतलब जो बीच, जो गला का बीच वाला भाग रहता है उससे निकलता है, तालु मतलब जो है हमारे जीभ, जीभ जो रहता है ना, जीभ का जो ऊपर वाला हिस्सा जो रहता है, जो घंटी रहता है अंदर में, उसको हम कहते हैं तालु कहते हैं। और मूर्धा मतलब मुंह से, वर्ष मतलब दंत मूल, वर्ष मतलब दंत मूल मतलब दांत का जो जहाँ से मतलब दांत निकलता है, हम्म, जहाँ से उसका ओरिजिन होता है। और एक तो वर्ग में दांत से मतलब वो दांत से बोला जाता है जो बाहर का निकला हुआ दांत है। और ओठ मतलब ओठ से, प वर्ग में जितने भी वर्ग ये आएंगे व्यंजन वो ओठ के द्वारा बोलाते हैं, बोला जाता है। ओके, अंतस्थ व्यंजन में, अंतस्थ व्यंजन में मतलब क्या है? इन व्यंजनों की स्थिति स्वर और व्यंजनों के बीच की होती है। इन्हें बोलते समय सांस मुंह से, मुंह के किसी भाग से छूती तो है किंतु वह रुकावट बहुत कम होती है, इसलिए इसको कहते हैं अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन मतलब इन व्यंजनों की स्थिति स्वर और व्यंजनों के बीच की होती है। इन्हें बोलते समय सांस मुंह के किसी भाग से छूती है, छूती तो है किंतु वह रुकावट बहुत कम होती है, इसलिए ये व्यंजन हुए। इसलिए इसको क्या नाम दिया गया? अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन अगर कोई पूछे क्या है तो य र ल व। ओके, उष्ण व्यंजन जिसमें कि बोलते समय हम क्या होती है, मुंह के किसी भाग से रगड़ खाती हुई निकलती है, मतलब उससे गर्मी पैदा होती है। हम्म, ये जितने व्यंजन उससे गर्मी पैदा होगी जब हम बोलेंगे। क्या है? तलाबिश मूर्धन्य दंतिश ह। तलाबिश यहाँ पर सही से दिखाई नहीं दे रहा है ना, हम्म, तो उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया है फोटो में, लेकिन मैं बता दे रही हूँ उसमें, इसमें क्या है? तलाबिश है, मूर्धन्य है, दंतिश ह। ओके, फिर संयुक्त व्यंजन में इसमें चार संयुक्त व्यंजन दिए गए हैं, तो कौन कौन संयुक्त व्यंजन में आएंगे? छ है, त्र, इज्ञ, स्र। तो इसमें दो दो व्यंजन करके आए हैं, इसलिए इसको, इसको संयुक्त व्यंजन के कहा गया है। ओके, अन्य संयुक्त व्यंजन भी हैं बहुत सारे इसमें, देखिएगा, पढ़िएगा इसमें। अन्य संयुक्त व्यंजन मतलब क्या है? दो दो डबल डबल यहाँ पर व्यंजन आ गए हैं। जैसे मिलाकर अगर देखा जाए तो विद्या उद्देश्य है, अलग करके दिया विद्या, इसको भी अलग करके देख सकते हैं उद्देश्य, इस तरह भी लिख सकते हैं। हिंदी में बहुत सारे एक ही वर्ड को हम बहुत तरह से लिख सकते हैं, ओके, गलत नहीं होगा। हल चिन्ह जो है, हल चिन्ह का भी प्रयोग होता है इस तरह करके, तो ये संयुक्त व्यंजन में आ जाएगा, ओके। सो र का प्रयोग कहाँ पर होता है? र में जो ऊपर वाला र का प्रयोग होता है, जैसे यहाँ पर आशीर्वाद है, फिर कर्म है, ये ऊपर वाला र का प्रयोग होता है। फिर नीचे में जो र का प्रयोग होता है, ये, ये भी र ही है, जैसे ट्रक है, ड्रामा है। फिर एक होता है जो कि नीचे में, नीचे में र का प्रयोग होता है, जैसे त्र, त है तो इसमें र का प्रयोग होता है, त्र ऐसे हो जाएगा। फिर एक श होता है उसमें र का प्रयोग श्र हो जाएगा, इस तरह करके, ओके। ये आप लोग बुक में अच्छे से पढ़िएगा ना तो क्लियर हो जाएगा और भी, और मैंने बता भी दिया है। आगत व्यंजन किसे कहते हैं भाई? आगत व्यंजन मतलब ये हमारे पहले ये हिंदी में नहीं आया था, ये बाहर से आया है, उर्दू ये सब, उर्दू फारसी का इसमें प्रयोग होता है। इसमें कि आगत व्यंजन में होता है कि नीचे बिंदी का प्रयोग किया जाता है, जो भी व्यंजन होता है ना उसमें नीचे बिंदी का, जैसे यहाँ पर देखिए मजदूर है, ज़रूरी है, विज़न है, इज़ है, तो ये उर्दू ये जो है ना अंग्रेजी बोला जाता है, इसमें फ़ारसी के साथ ही प्रयोग हुआ है। तो अंग्रेजी तो मुझे नहीं लग रहा क्या है, पता क्या है, लेकिन फ़ारसी और अरबी का प्रयोग जैसे लग रहा है, अंग्रेजी जैसा नहीं लग रहा, लेकिन यहाँ पर दिया गया, क्या पता कैसे। तो यहाँ पर आगत में यही प्रयोग होता है, नीचे बिंदी का प्रयोग होता है। हाँ, इससे जो मतलब सुंदरता बढ़ जाती है। उर्दू फ़ारसी के जो वर्ड होते हैं ना उनमें बिंदी का प्रयोग होता है, तो वो हिंदी में आ गया है। इस अगर हम लोग हिंदी में ऐसे पढ़ते हैं तो मजदूर पढ़ते हैं, अगर हम ये, ये वाला आगत का प्रयोग करें तो यहाँ पर क्या होगा, इसको नुक्ता भी कहा जाता है, नुक्ता का प्रयोग। हम्म, जैसे मजदूर है, ज़रूरी है, विज़न, इज़, इस तरह करके पढ़ेंगे। वर्तनी किसे कहते हैं भाई? वर्तनी हर शब्द में वर्णों का एक निश्चित क्रम होता है, उसे हम वर्तनी कहते हैं। वर्तनी किसे कहते हैं? हर शब्द में वर्णों का एक निश्चित क्रम होता है, इसे हम वर्तनी कहते हैं। वर्तनी मतलब क्या है? अगर हम सही से वर्ण को अगर नहीं लिखेंगे तो शब्द क्या हो जाएगा? अशुद्ध हो जाएगा। हम्म, शब्द को अगर शुद्ध करना तो हमको अपनी वर्तनी में सुधार करना होगा। तो देखिए यहाँ पर अशुद्ध शब्द है और उसको शुद्ध किया गया है, तो ये यही वर्तनी हुआ। ओके, इसको आप लोग बुक में पढ़िएगा अच्छा से। यहाँ यहाँ पर सब गलत, मतलब अशुद्ध मतलब क्या है, ये सही नहीं है, फिर भी हम लोग लिखते हैं तो इसी इसी पर नंबर ज़्यादा कटता है आप लोगों का। हाँ, जिसको कहते हैं स्पेलिंग मिस्टेक। ओके, ये किताबें पढ़ लीजिएगा, सब ऐसे दिया हुआ है। ये यही वर्तनी है जो दिया गया ना, शुद्ध अशुद्ध, ये वर्तनी हुआ।
अच्छा यहाँ पर देखिए वर्ण विच्छेद। वर्ण विच्छेद मतलब क्या? वर्ण विच्छेद करके अगर हम लोग स्वर व्यंजन को अलग अलग करते हैं तो कैसे, अगर एग्ज़ाम में आ गया तो कैसे हम लोग करेंगे? तो अलग अलग करके यहाँ पर दिखाया गया। जैसे भारत अगर हमको लिखना होगा वर्णों को विच्छेद करके, वर्णों को अलग अलग करके लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे? इसके पहले आप लोग शायद किए होंगे क्लास सिक्स में, मुझे लग रहा है। तो यहाँ पर जैसे भारत है तो भारत में क्या है, भ है, फिर उसमें आ का मात्रा है, फिर र है, र में छिपा हुआ अ है, ये तो मालूम ही है ना, अ का कोई मात्रा नहीं तो केवल छिपा रहता है व्यंजन में। फिर र प्लस है, त है, फिर अ है। इसी तरह आप लोग को अलग कर करके वर्ण को लिखना है, ओके। तो ये अब आप जान गए होंगे, इसमें तो आप लोग को खुद पढ़ना होगा इसमें, हाँ इसको ज़रूर पढ़िएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाँ इससे आप लोगों का आंसर भी बहुत सारे मिल जाएंगे। और एग्ज़ाम अगर एग्ज़ाम हो रहा है तो उसमें भी इसमें से क्वेश्चन दिया जा सकता है आपको लोग को, उसमें क्या बोलते हैं कि इनसाइड क्वेश्चन भी आ सकता है, ओके। तो क्वेश्चन नंबर वन में हम देख लेते हैं पहले, क्वेश्चन आंसर आप करेंगे हम लोग, समझे। अपनी परीक्षा स्वयं लें, सही उत्तर पर सही का लगाना चिन्ह। भारत की छोटी से भाषा की सॉरी भाषा की छोटी से छोटी ध्वनि के, के चिन्ह को क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं, ओके। हम लोग क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं, आप लोग ध्यान से देखिएगा, ओके। क्वेश्चन नंबर टू, मुंह से बिना रुकावट के निकलने वाली ध्वनि को क्या कहते हैं? स्वर। अंग्रेजी के प्रभाव से कौन सा स्वर हिंदी में स्वीकार हुआ है? आ, आ। रिक्त स्थानों की पूर्ति निम्नलिखित उत्तरों में से कीजिए। देखिए अयोगवाह नहीं है किसमें, अयोगवाह किसमें नहीं है? आ, ये वाला नहीं है, ओके। संयुक्त व्यंजन ये कौन? संयुक्त व्यंजन ये ढ है, इसको ढ भी पढ़ सकते हैं और ढ भी पढ़ सकते हैं, इस तरह का। अंतस्थ व्यंजन नहीं है श, दंती श, अंतस्थ व्यंजन नहीं है, वो स्पर्श व्यंजन है, उस पर उसमें व्यंजन नहीं है वो। इसी तरह आप लोगों को करना है, बुक में है ना, बुक में आप लोगों को करना है, जैसे मैंने किया है वैसे सेम करना है, ओके। यहाँ पर आप लोग जूम करके देख लीजिएगा आंसर कैसे है ना, यहाँ पर जूम करके देखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री के निम्नलिखित के अंतर्गत आने वाला सही वर्ण समूह चिन्हिए। तो हर्ष स्वर में क्या आ जाएगा? अ छोटी छोटा उरी, और दीर्घ स्वर में मतलब जो बड़ा स्वर है आ बड़ी उ ई, ओके। और व्यंजन में, व्यंजन में आएगा आप लोग का क प ट न। फिर संयुक्त व्यंजन में क्या आएगा? छ त्र ञ स्र, ओके। फिर चार नंबर देखिए, निम्नलिखित संयुक्त व्यंजन किन व्यंजनों के योग से बने हैं? हम्म, देखिए यहाँ पर छ किससे बना है? क प्लस स, क प्लस ये तो मूर्धन्य श है, और त्र प्लस त प्लस र, ज्ञ, ज्ञ किससे बना है?
देखिए मैंने ज्ञ यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, ये ये आपका आप लोग खुद करिएगा इसमें, मैं एक दे दे रही हूँ, ओके। ये मैंने नहीं किया है, नहीं नहीं किया है, सॉरी, ये तो किया है, ज प्लस इया है, ज प्लस इया। हाँ, निम्न, फिर पाँच नंबर क्वेश्चन है, देखिए निम्नलिखित वर्णों के योग से कौन सा शब्द बनता है। देखिए ये क्या है, रमा है, रमा। फिर ये क्या है, दीपा है। ये क्या है, कर्म। ये क्या है, कला, काला, काला, हाँ काला, ओके। और क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोग का होमवर्क रहेगा, ओके। वो मैंने नहीं कराया है, आप लोग खुद से कॉपी में नहीं, बुक में ही करना है उसको है, तो आप लोग बुक में करिएगा। सो जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा आप लोग का chapter -3, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगी। तब तक के लिए इतना ही, thank you.